Hello friends, this is Suman Bhattacharjee from Shomu's Biology और और एक हिंदी वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। और आज हम बात करने वाले हैं polymerase chain reaction के बारे में। जितने भी बायोलॉजिकल टेक्निक्स हैं उनमें मेरे हिसाब से सबसे इम्पॉर्टेंट जो टेक्निक आज तक बना वो है polymerase chain reaction और Pcr. इतना सिंपल बट एलिगेंट टेक्निक है जो बहुत ही सारे मॉलिक्यूलर बायोलॉजी टेक्निक्स और अदर टेक्निक्स में यूज़ होते हैं Pcr. एक्चुअली Pcr को अगर आप इक्वेशन के हटा दो तो बहुत सारे एनालिटिकल प्रोसेस, डायग्नोस्टिक प्रोसेस नहीं हो पाएगा। तो क्या है ये Pcr, आज हम जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए पहले देख लेते हैं कौन कौन सी टॉपिक हम आज सीखेंगे। एक तो बात है what is Pcr, क्या चीज़ है Pcr, क्या होता है इसमें। दूसरी बात, Pcr मशीन, कौन सी मशीन में Pcr किया जाता है जिसको कहते हैं थर्मोसाइक्लर, वो भी हम देखेंगे। प्रिंसिपल बिहाइंड Pcr क्या है वो भी हम देखेंगे। Pcr कंपोनेंट्स मतलब Pcr reaction में क्या क्या लगता है। ये सिंपली एक केमिकल रिएक्शन है और इस केमिकल रिएक्शन में हमें क्या लगता है, जैसे कि टारगेट डीएनए लगता है, प्राइमर्स, डीएनटीपीज, वो भी हम देखेंगे। मैकेनिज्म ऑफ Pcr मतलब कि स्टेप्स ऑफ Pcr को भी हम देखेंगे और advantages and disadvantages of P C R. आखिर में हम देखेंगे कि Pcr के यूजेस क्या है, क्या क्या टाइप्स का Pcr भी होता है, और उसके बाद हम ये भी देखेंगे कि डिसएडवांटेजेस भी क्या है। डिसएडवांटेजेस खैर बहुत कम है मगर ज़्यादातर एडवांटेजेस ही हैं। तो चलिए देखते हैं Pcr क्या। So what is P C R in very basic terms. हम ये बोल सकते हैं कि Pcr, अगर हम इस नाम को ब्रेक करें तो हमें क्या मिलता है, polymerase chain reaction. सॉरी, एक कलर ले लेते हैं यहां से। चलिए, polymerase polymerase P for polymerase, C for chain, R for reaction. तो चेन रिएक्शन का मतलब होता है एक चीज एक के बाद एक कंटिन्यू होता रहे, बंद ना हो, यह है चेन रिएक्शन। और पॉलीमरेज मतलब जो एंजाइम, फेमस एंजाइम हम जानते हैं कि डीएनए पॉलीमरेज है, आरएनए पॉलीमरेज होता है। तो ये जो एंजाइम है वो न्यूक्लियोटाइड को स्टिच करता है, एक न्यूक्लियोटाइड को और एक न्यूक्लियोटाइड के साथ साथ स्टिच करता है। तो ये पॉलीमरेज जो है, यहाँ पर भी एक पॉलीमरेज यूज होता है और वो पॉलीमरेज क्या करेगा, न्यूक्लियोटाइड्स मतलब कि डीएनटीपीज, वैसे बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड्स को एक साथ स्टिच करता रहता है और वो एक डीएनए का स्ट्रक्चर बनाता रहता है। ठीक है, तो Pcr एक एम्पलीफिकेशन प्रोसेस है। एम्पलीफिकेशन का मतलब, मानो कि एक डीएनए है मेरे पास, अभी ऐसा एक डीएनए ये एक्सट्रैक्ट किया हुआ है एक एंडेंजर्ड स्पीसीज की प्लांट से। अभी हमें स्टडी करना है कि ये प्लांट स्पीसीज का इंपॉर्टेंट प्रोटीन्स कौन सी जीन्स बनाता है एंड ऑल this. तो इसको जानने के लिए हमें उस डीएनए को स्टडी करना पड़ेगा, मतलब कि डीएनए को काट कर हर एक जीन को देखना पड़ेगा, उसको क्लोन करना पड़ेगा, उसको एम्पलीफाई करना पड़ेगा। तो प्रॉब्लम ये है कि अगर वो प्लांट एंडेंजर्ड है, मतलब हम उस प्लांट को मार नहीं सकते, बार बार हम उस प्लांट से डीएनए एक्सट्रैक्ट करेंगे, उसका जो है लीव्स और डिफरेंट प्लेस रूट्स वो हम ले लेंगे तो प्लांट मर जाएगा। तो हमें क्या करना है कि वो एक डीएनए जो सैंपल बचा है, जो जो कि टारगेट डीएनए है, मतलब मानो कि ये इस पिक्चर में जो डीएनए दिखाया गया है ये डीएनए, अभी उस डीएनए को हम कैसे एक से बहुत कॉपीज बनाएं ताकि हम स्टडी कर सके, क्योंकि एक सिंगल डीएनए को मॉलिक्यूलर लेवल में स्टडी करना पॉसिबल है नहीं। उसको हम लोड भी करें अगर उस जेल में तो वो बैंड जो देगा वो बैंड दिखाई भी नहीं देगा। तो इसलिए हमें क्या चाहिए, बहुत सारे एक ही कॉपी का डीएनए चाहिए, मतलब कि जिसको हम कहते हैं छापना, एक के बाद एक, जैसे जेरोक्स होता है वैसे ही होता है, एक डीएनए को हर एक डीएनए को मल्टीपल कॉपीज में कन्वर्ट करते हैं, वही होता है Pcr का मेन मुद्दा। ठीक है, तो एक डीएनए को मल्टीपल कॉपी बनाएंगे। अभी ये बात अगर फिर से सोचो तो क्लोनिंग में भी यही बात आता है ना। क्लोनिंग में, मॉलिक्यूलर क्लोनिंग में हमें टारगेट डीएनए चूज करते हैं, उस टारगेट डीएनए को क्या करते हैं, हम काट कर देते हैं, किससे, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से। अब उस रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को काटने के बाद उस डीएनए को हम एक वेक्टर में अटैच करते हैं, फिर वेक्टर को एक होस्ट जैसे कि बैक्टीरिया के अंदर हम डाल देते हैं, उसके बाद हम उसको मल्टीपल कॉपीज बनाते हैं। मगर क्या डिफरेंस है एक क्लोनिंग में और एक Pcr में? डिफरेंस क्या है? डिफरेंस ये है कि क्लोनिंग बहुत ही मल्टी स्टेप प्रोसेस है, मतलब कि क्लोनिंग में हमें रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस चाहिए होता है, क्लोनिंग में हमें वेक्टर चाहिए होता है, क्लोनिंग में क्लोनिंग का जो मकसद है वो सिर्फ एम्पलीफिकेशन नहीं होता है। क्लोनिंग का मकसद दो है, एक तो है एम्पलीफिकेशन और दूसरा है वो डीएनए को एम्पलीफाई करने के बाद हम उसको स्टोर करना चाहते हैं इन लाइब्रेरीज, डीएनए लाइब्रेरीज, मतलब कि जीन लाइब्रेरीज और सीडीएनए लाइब्रेरीज, उसमें हम स्टोर स्टोर करते हैं। मगर Pcr का मकसद वो नहीं, Pcr बहुत ही शॉर्ट टर्म में काम होता है, क्लोनिंग का काम है लॉन्ग टर्म। Pcr क्या करते हैं, एक डीएनए का सैंपल है, हमें इसको मल्टीपल कॉपीज बनाना है, हमें ये डीएनए सैंपल लेके काम करना है, बस हम Pcr करके डीएनए का मल्टीपल कॉपीज बना लेंगे और उसके बाद उसको हम यूटिलाइज करेंगे, ये है Pcr. तो अभी ये अगर बात है एक डीएनए को मेनी कॉपीज में कन्वर्ट करना है तो हम कैसे करेंगे?
जैसे डीएनए रेप्लिकेशन होता है, मतलब ये प्रोसेस है रेप्लिकेशन की, है ना। तो डीएनए रेप्लिकेशन में डीएनए खुद अपना कॉपी बनाता है, तो यहां ये तो खुद नहीं बनाएगा, हम आउटसाइड मतलब एक रिएक्शन चेंबर में ये कर रहे हैं, तो इसको इन विट्रो डेफिनेटली कहा जाएगा। इन विट्रो, इन विवो मतलब सेल के अंदर, इन विट्रो मतलब बाहर। तो इन विट्रो प्रोसेस है और उसमें अगर पॉलीमराइजेशन करना है तो हमें बाहर से पॉलीमरेज एंजाइम देना पड़ेगा। तो कौन से पॉलीमरेज एंजाइम हम दें तो वो बाद में देखेंगे। तो पहले तो बात यह है कि डीएनए रेप्लिकेशन की तरह ही अगर मैकेनिज्म है तो हमें क्या करना है, पहले तो डीएनए का जो दो स्ट्रैंड है उसको सेपरेट करना है, है ना? सेपरेट करने के बाद हमें एक स्मॉल सीक्वेंस ऐड करना है। मतलब देखो यहां पर आप देख सकते हो कि डीएनए स्ट्रैंड सेपरेट हो गया, उसके बाद क्या एक शॉर्ट स्ट्रेच ऑफ न्यूक्लियोटाइड को हमें ऐड करना है जिसको कहा जाता है प्राइमर। अगर आप मेरा पहले वीडियो देखें डीएनए रेप्लिकेशन के बारे में, मैं बताया कि डीएनए पॉलीमरेज जो एंजाइम है वो सिर्फ थ्री प्राइम हाइड्रोक्सिल को एक्सटेंड कर सकता है बस, ठीक है ना। तो उसके लिए डीएनए रेप्लिकेशन में भी प्राइमर ऐड करना पड़ता है और एक एंजाइम है जो प्राइमर ऐड करता है, प्राइमेज, जिसको हम कहते हैं डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज, है ना। यहां पर भी हमें प्राइमर ऐड करना पड़ता है, तो यहां पर हम प्राइमेज नहीं देते हैं, मगर बाहर से छोटा छोटा न्यूक्लियोटाइड का स्ट्रेच जिसको हम प्राइमर कहते हैं वो रिएक्शन मिक्स में ऐड करते हैं। तो पहला स्टेप गया डीनेचरेशन, मतलब स्ट्रैंड्स को सेपरेट करना। दूसरा स्टेप है ये प्राइमर एनीलिंग, मतलब प्राइमर को टारगेट डीएनए के सीक्वेंस के साथ जोड़ना। अभी थर्ड स्टेप एक्सटेंशन, मतलब पॉलीमराइजेशन। अभी डीएनटीपीज भी डाल दिया जाएगा रिएक्शन मिक्स में, और पॉलीमरेज तो ऑलरेडी है ही, और ये पॉलीमरेज क्या करेगा, एक के बाद एक डीएनटीपीज को ऐड करता रहेगा और टोटल डीएनए को सिंथेसाइज कर देगा। तो तीन स्टेप है, denaturation, annealing and extension, that's it. इसलिए मैं बोला बहुत ही सिंपल प्रोसेस है यहां पर। सो डीनेचरेशन करने के लिए डीएनए को हाई टेम्परेचर का जरूरत होता है, और वही है एक मिनट तक चौरानवे डिग्री सेल्सियस, अराउंड नब्बे के ऊपर सेल्सियस चाहिए होता है, नब्बे डिग्री से ऊपर चौरानवे डिग्री सेल्सियस डीनेचर करने के लिए। उसके बाद जब एनीलिंग का वक्त आता है, जैसे कि प्राइमर डीएनए के साथ बाइंड कर सके, टेम्परेचर को रिड्यूस करना पड़ता है, घटाना पड़ता है, तब टेम्परेचर चाहिए होता है near about fifty to fifty four degree Celsius, forty five seconds तक।
तो प्राइमर जो हम बाहर से देते हैं, दोनों टाइप का प्राइमर देते हैं हम, एक वो पेयर कहते हैं, प्राइमर पेयर, और उसमें एक फॉरवर्ड प्राइमर है और एक रिवर्स प्राइमर होता है। क्या है ये चीज हम देखेंगे बाद में। और थर्ड एक्सटेंशन, एक्सटेंशन के लिए एक ऑप्टिमम टेम्परेचर रेंज है, वो seventy to seventy two degree Celsius. दो मिनट तक एक्सटेंशन चाहिए होता है, ओनली डीएनटीपीस, पॉलीमरेज तो है ही, वो एक्सटेंशन कर देगा। तो ये बात होता है Pcr की। तो अभी एक बात करो कि Pcr जब हो रहा है, मतलब एक ही चीज हो रहा है बार बार, टेम्परेचर को कभी बढ़ाओ कभी घटाओ। तो जो मशीन है Pcr का, बहुत ही सिंपल सा मशीन है, सिर्फ एक ही काम करना पड़ता है उसको। क्या? एक बार टेम्परेचर को इंक्रीज करो, एक बार डिक्रीज करो। उसको हम कहते हैं थर्मोसाइक्लर। थर्मो मतलब टेम्परेचर, साइक्लर मींस टेम्परेचर को साइक्लिक वे में वो वेरी करवाता है। सो थर्मोसाइक्लर, यहां पर एक पिक्चर है मॉडर्न थर्मोसाइक्लर मशीन की। अभी तो टच स्क्रीन वगैरह सब आ चुका है। तो इसमें क्या है कि हम पहले से एक प्रोग्राम सेट कर सकते हैं कि बोल दे पहले एक साइकिल में वो टेम्परेचर जाएगा चौरानवे, उसके बाद चौवन, उसके बाद बहत्तर। तो ये जो टेम्परेचर रेंज हमने बताया कि seven ninety four, seven fifty four, seventy two, ये फिक्स्ड नहीं है, मगर नब्बे से चौरानवे वैरी करता है, वहां पर बावन to fifty six degree Celsius vary करता है, फिर sixty eight to seventy two seventy four degree Celsius vary करता है। वो डिपेंड करता है कौन सी डीएनए को हमें एम्पलीफाई करना है। डीएनए का सीक्वेंस के ऊपर भी वो डिपेंड करता है, क्योंकि डीएनए का सीक्वेंस अगर मानो बहुत सारे जीसी है, जीसी रिच है, तो उसके लिए जो टेम्परेचर चाहिए होता है डीनेचर करने में बहुत ज़्यादा चाहिए होता है, है ना। तो ये सब बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है। सो ये Pcr मशीन जो है सिंपली तो टेम्परेचर को वेरी करेगा। और इस ग्राफ में आप देख सकते हो कि एक्स एक्सिस में हमें टाइम और वाई एक्सिस में हमें टेम्परेचर। तो अब देखो टाइम के साथ साथ टेम्परेचर कैसे फ्लक्चुएट करेगा। पहले तो ये टेम्परेचर था होम टेम्परेचर में, रूम टेम्परेचर में, उसके बाद ये जंप करके चला गया चौरानवे। अब इस टेम्परेचर में ऑब्वियसली डीएनए जो है वो डीनेचर हो ही जाएगा, तो ये डीनेचरेशन स्टेप कहा। अभी उसके बाद टेम्परेचर फॉल किया अराउंड फिफ्टी, यहाँ पर प्राइमर एनीलिंग, मतलब प्राइमर जो है ब्लू कलर में दिखाया गया यहाँ पर, वो अटैच हो जाएगा डीएनए के साथ। सो ये एनीलिंग स्टेप है। उसके बाद टेम्परेचर फिर से इंक्रीज करके seventy to seventy four degree Celsius, seventy two degree Celsius हो गया। अभी इसको कहा गया एक्सटेंशन स्टेप, मतलब एक्सटेंशन होता है प्राइमर का। तो इस हिसाब से आप देखो टाइमिंग अगर सेकंड्स और मिनट में आप टाइम देखो तो इस हिसाब से टाइम के साथ प्रोग्रेशन में टेम्परेचर पहले बहुत हाई, उसके बाद लिटिल लो, उसके बाद फिर से हाई, ऐसा एक साइकिल कंटिन्यू होता रहेगा। और इस पिक्चर में और भी क्लियर है, ये देखो डबल स्टैंडर्ड डीएनए डीनेचरेशन हुआ near about ninety five degree Celsius, उसके बाद primer annealing near about fifty five degree Celsius, उसके बाद अगेन बहत्तर डिग्री सेल्सियस में प्राइमर एक्सटेंशन हुआ। मगर एक बात यहां से गूंजता है। वो क्या है कि ये जो पॉलीमराइजेशन है वो बहत्तर डिग्री सेल्सियस में हो रहा है। बहत्तर डिग्री सेल्सियस कम नहीं होता है, बहुत आ, मतलब गर्मी है बहत्तर डिग्री सेल्सियस में, you can't survive, मतलब प्रोटीन्स जो है डिनेचर हो जाता है। तो कैसे बहत्तर डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर में जो डीएनए पॉलीमरेज है, एंजाइम है, वो कैसे काम कर रहा है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी आंसर ये है कि इस टेम्परेचर में हर कोई तरीके का डीएनए पॉलीमरेज काम नहीं करेगा। इसमें स्पेसिफिक टाइप का डीएनए पॉलीमरेज काम करता है, जिसको हम कहते हैं टैक पॉलीमरेज। क्यों Taq? T for Thermus, A Q for aquaticus. Thermus aquaticus species से ये पॉलीमरेज एक्सट्रैक्ट किया हुआ है। और ये थर्मस एक्वाटिकस, ये नाम से ये पता चलता है कि ये हीट रेजिस्टेंट हीट रेजिस्टेंट एक पॉलीमरेज है, बैक्टीरिया से जो आइसोलेट होता है। और भी बहुत सारे पॉलीमरेज है जो आर्किया से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, जैसे कि जैसे पीएफयू है और मेनी अदर पॉलीमरेजेस हैं। वो कुछ पॉलीमरेज जो आर्किया से एक्सट्रैक्ट किया हुआ होता है वो हाई टेम्परेचर टॉलरेंट होता है, क्योंकि वो आर्किया तो जनरली बहुत ही टफ एनवायरनमेंट में सर्वाइव करता है, इसीलिए ये एक्सट्रैक्टेड पॉलीमरेज हम यूज करते हैं बाहर से, ठीक है, क्योंकि ये स्टेबल रहता है, उस हाई टेम्परेचर में भी पॉलीमराइजेशन कर सकता है। ये तो एक बात तो है, टैक पॉलीमरेज बहत्तर डिग्री सेल्सियस में एक्टिव रहता है। दूसरा बात है कि टैक पॉलीमरेज एक के साथ बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड को ऐड ऐड कर सकता है, जैसे कि डीएनए पॉलीमरेज वन अगर देखो आप तो वो नहीं कर पाएगा क्योंकि उसका जो प्रोसेसिविटी है वो भी स्लो है, मगर टैक पॉलीमरेज के ज़्यादा है। तो अभी हम देखेंगे तीसरी बात जो है Pcr का कंपोनेंट्स, मतलब Pcr reaction अगर हम देखना चाहते हैं तो उसका कंपोनेंट्स क्या क्या रहता है। पहले तो बात है एक रिएक्शन चेंबर। अब थर्मोसाइक्लर देख लीजिए, यहाँ पर आप देखो कि बहुत सारे ब्लैक कलर का बीट की तरह जगह लग रहा है, ये वेल है। वेल मतलब छोटा छोटा प्लेस जहां पर हम इस Pcr जो ट्यूब है उसको बिठा सकते हैं, उसको हम वहां पर एम्बेड कर सकते हैं, ठीक है। तो इस ट्यूब बहुत छोटा ट्यूब होता है, इसमें इसमें हम क्या डाल देंगे, इसमें हम पहले तो एक डीएनए जो टारगेट डीएनए हमारा एम्पलीफाई करने के लिए वो देंगे। यहाँ पर सोयाबीन डीएनए दिखाया गया। हम पॉलीमरेज को देंगे टैक पॉलीमरेज, ठीक है ना। हम न्यूक्लियोटाइड देंगे चारों ओर का डीएनटीपीज, हम बफर देंगे रिएक्शन, और कुछ मिनरल ऑयल भी हम देते हैं, और प्राइमर।
क्योंकि प्राइमर के बिना ये नहीं होगा। ये ये जो भी कंपोनेंट है, सिक्स कंपोनेंट है, ये छह कंपोनेंट ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। अभी एक भी कंपोनेंट को यहां से हटा लोगे तो कुछ फर्क आएगा, मतलब कि मिनरल ऑयल को हटा लो तो कुछ फर्क आएगा, मगर उसके अलावा अगर किसी और भी चीज को हटा लो तो ये प्रोसेस काम ही नहीं करेगा। इवन मिनरल ऑयल के बिना भी अगर ये काम करता भी है तो एक इफेक्टिव वे में एम्पलीफाई नहीं करेगा, क्योंकि मिनरल्स जो है चाहिए होता है डी एन ए रेप्लिकेशन मतलब पॉलीमराइजेशन के लिए, ठीक है। तो टारगेट डी एन ए जो है इसमें एक सीक्वेंस होता है जिसको हम एम्पलीफाई करना चाहते हैं, ये प्राइमरी चीज है, उसको ही हम एम्पलीफाई करते हैं। फिर उसके बाद टू ओलिगोन्यूक्लियोटाइड प्राइमर, दो प्राइमर है वहां पर, दो प्राइमर, एक करते हैं फॉरवर्ड और एक रिवर्स, और वो जो प्राइमर है वो always three prime hydroxyl end को फ्री करता है। अब उसको पॉलीमरेज जो एक्सटेंड कर पाएगा। फिर उसके बाद डीएनटीपीज, डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड ट्राइफॉस्फेट्स, ये डी एन ए के बिल्डिंग ब्लॉक्स है, हम जानते हैं D A T P, D T T P, D G T P, D C T P. D N A के एम्पलीफिकेशन के लिए A T G and C चारों न्यूक्लियोटाइड दिया हुआ होता है। और आखिर में heat stable D N A polymerase, Taq polymerase isolated from Thermus aquaticus, P F U polymerase isolated from Pyrococcus furiosus, Vent polymerase isolated from Thermococcus litoralis. तीनों टाइप का जो ये पॉलीमरेज है, ये तीन पॉलीमरेज ही थर्मली स्टेबल है, थर्मली स्टेबल पॉलीमरेज है। थर्मली स्टेबल का मतलब है कि बहुत हीट में भी ये काम करेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा इसमें, ठीक है। तो अभी टैक पॉलीमरेज की प्रॉपर्टीज देखें, इनमें से बहुत फेमस जो है वो है टैक पॉलीमरेज, और जनरल Pcr reaction में टैक पॉलीमरेज यूज होता है। कुछ Pcr जहां पर जो टारगेट डी एन ए अगर वो बहुत ही लंबा हो तो हम पीएफयू पॉलीमरेज को यूज करते हैं, क्योंकि पीएफयू पॉलीमरेज का जो प्रोसेसिविटी है बहुत हाई होता है, मतलब वो बहुत न्यूक्लियोटाइड को एक स्ट्रेच में ऐड कर पाता है, ठीक है। क्योंकि अगर छोटा टारगेट डी एन ए है तो टैक पॉलीमरेज बेस्ट है, अगर लंबा है तो पीएफयू पॉलीमरेज। तो टैक पॉलीमरेज का कुछ प्रॉपर्टी टैक पॉलीमरेज को बहुत यूनिक बनाता है, जिससे कि टैक पॉलीमरेज प्राइमरी पॉलीमरेज की तरह Pcr reaction में यूज होता है। पहले तो ये सोर्स थर्मस एक्वाटिकस, एक्टिविटी ये five prime to three prime polymerase activity hold करता है, मगर कोई एक्सोन्यूक्लियस एक्टिविटी इसमें नहीं होता है, मतलब कि कोई प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी इसमें नहीं होता है, ठीक है। Stability half life, stability half life less than fifteen minute at hundred degree Celsius, but retains activity up to forty minute at ninety-five degree Celsius. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट स्टैटिस्टिक्स है। अगर देखो कि एक पॉलीमरेज जो पचानवे डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर तक चालीस मिनट एक्टिव रहता है। तो ऐसे ही पॉलीमरेज हमें चाहिए, क्योंकि एक चीज अगर देखो, क्या पॉलीमरेज, डीएनटीपीज, जो भी कंपोनेंट्स है रिएक्शन के Pcr की, वो सब एक ही साथ हम डाल देते हैं, है ना। अभी उसके बाद हम टेम्परेचर वेरी करते हैं, पहले टेम्परेचर चौरानवे डिग्रीज, फिर उसके बाद चौवन, then उसके बाद बहत्तर। तो पहले से ही टेम्परेचर चौरानवे, मतलब वो रिएक्शन चेंबर का टेम्परेचर चौरानवे डिग्री सेल्सियस तक राइज होता है, है ना। हम ऐसा नहीं कर सकते कि रिएक्शन कुछ हो जाए, डिनेचुरेशन हो जाए, उसके बाद पॉलीमरेज ऐड करेंगे, वो पॉसिबल नहीं है। क्योंकि अगर ऐसा है तो हमें हर बार हर एक स्टेप में पॉलीमरेज ऐड करना पड़ेगा, ऐसा तो नहीं होता है। पॉलीमराइजेशन जो होता है यहाँ पर Pcr में, आप सब एक ही साथ डाल दो, उसके बाद साइकिल्स मतलब थर्मोसाइक्लर में बिठा दो, उसके बाद चार घंटे तक प्रोसेस रन करो, बहुत सारे कॉपी डीएनए मिल जाएगा। और जो रिजल्ट है हम एंड में ही देखेंगे, बीच में थर्मोसाइक्लर को हम कुछ नहीं करते हैं। तो जो भी पॉलीमरेज है उसको चौरानवे डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को विथस्टैंड करना है, और वो टैक पॉलीमरेज बखूबी निभा सकता है फॉर फोर्टी मिनट्स। और यहाँ पर तो टेम्परेचर चौरानवे तक नहीं रहता है, फिर उसके बाद ड्रॉप होता है, फिर इंक्रीज होता है, तो टैक पॉलीमरेज रिमेन्स एक्टिव, मगर टिल सर्टेन टाइम। एक टाइम होने के बाद टैक पॉलीमरेज उसके बाद पॉलीमराइजेशन कर नहीं पाता है। उसके एरर रेट भी होता है two into ten to the power four errors per base, वो एरर भी करता है, जैसे कि कोई भी पॉलीमरेज एरर कर सकता है। मगर जो डीएनए पॉलीमरेज थ्री है, वो डीएनए पॉलीमरेज वन है, जो डीएनए रेप्लिकेशन में यूज होता है और, और रिपेयर में यूज होता है, वहां पर अगर हम देखें तो वो सारे डीएनए पॉलीमरेज के साथ एक एक्सोन्यूक्लियस मतलब एक प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी रहता है, जो टैक पॉलीमरेज के इस Pcr reaction में नहीं होता है। तो जो फिडेलिटी हम बोले वो भी लो है, ठीक है। सो, जब भी ग्रेटर फिडेलिटी चाहिए होता है तब हम मोर थर्मोस्टेबल एंजाइम्स यूज करते हैं, मतलब कि और भी थर्मोस्टेबल जो एंजाइम है वो हम यूज करते हैं। जैसे कि पीएफयू मैंने कहा बहुत हाई फिडेलिटी है कंपेयर टू टैक पॉलीमरेज, इसीलिए दो तीन टाइप का पॉलीमरेज हमें जिसको टेम्परेचर भी आउटस्टैंड करना है और फिडेलिटी भी जिसकी हाई हो। Primer designing criteria, primer designing criteria ये और एक इंपॉर्टेंट चीज है। जब Pcr रन होता है पहले से प्राइमर को डिजाइन करना पड़ता है, क्योंकि देखो एक बात तो ठीक ठीक है कि Pcr जब हम करना है हमको जो डीएनए को हमें एम्पलीफाई करना है उस डीएनए का सीक्वेंस जानना बहुत जरूरी है। You have to know the sequence. अगर आप सीक्वेंस को नहीं जानो तो आप प्राइमर नहीं डिजाइन कर पाओगे, आप Pcr भी नहीं कर पाओगे। तो यही सबसे बड़ा ड्रॉबैक है Pcr के कि Pcr आप अननोन डीएनए को कर नहीं सकते, आपको डीएनए का सीक्वेंस जानना है। एटलीस्ट जो डीएनए आप यूज कर रहे हो उस डीएनए के दो टर्मिनल साइड का सीक्वेंस तो आपको जानना ही है जहां पर आप प्राइमर को अटैच कर सको, वरना नहीं होगा।
तो मैंने बोला कि दो प्राइमर होता है, ये है एक प्राइमर, ये है और एक प्राइमर। इसे हम कहते हैं एक को फॉरवर्ड प्राइमर, एक को रिवर्स प्राइमर, ठीक है। तो डीनेचर हो जाने के बाद, जो स्ट्रैंड डीनेचर हो जाएगा उसके बाद ये प्राइमर ऐड होता है और then primer का एक्सटेंशन होता है। तो प्राइमर एक यूनिकनेस होना बहुत ज़रूरी होता है, मतलब पहले तो एक एक सिमिलैरिटी भी होना पड़ता है, प्राइमर का एक कॉम्प्लीमेंटरिटी होना पड़ता है टुवर्ड्स डीएनए टेम्पलेट। प्राइमर का लेंथ बहुत लंबा भी मत हो, बहुत छोटा भी मत हो। प्राइमर का मेल्टिंग टेम्परेचर बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब डीएनए का मेल्टिंग टेम्परेचर और प्राइमर का मेल्टिंग टेम्परेचर अगर एक हो गया तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा, क्योंकि मेल्टिंग टेम्परेचर मतलब डीएनए दो स्ट्रैंड एक के साथ एक सेपरेट हो जाता है। अभी प्राइमर का मेल्टिंग टेम्परेचर अगर उससे कम हो तो उससे कम टेम्परेचर में प्राइमर मेल्ट हो जाएगा, तो जब भी साइकिल रन होगा तो प्राइमर ठीक तरीके से एनिल नहीं कर पाएगा। तो इसीलिए मेल्टिंग टेम्परेचर का कंट्रोल कौन करता है? जीसी कंटेंट। जितना जीसी है उतना हाई मेल्टिंग टेम्परेचर, क्योंकि जीसी जी और सी के बीच तीन हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, है ना। तो ये एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। तो ये भी देखना पड़ता है कि प्राइमर में कितना जीसी कंटेंट है। और एक बात, प्राइमर की इंटरनल स्ट्रक्चर देखना बहुत जरूरी होता है, मतलब प्राइमर के अंदर ऐसा कुछ न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस है जो सेल्फ बाइंडिंग हो, because अगर एक के साथ एक बाइंड कर जाए तो प्राइमर जो है वो लूप फॉर्म कर जाएगा, हेयर पिन। अगर प्राइमर खुद सेल्फ बाइंड कर जाए तो वो प्राइमर काम ही नहीं करेगा। तो हमें ऐसा कोई भी सेल्फ कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस को एंटरटेन नहीं, नहीं करना है, एंड जिसको हम कहते हैं प्राइमर प्राइमर इंटरैक्शन, और इसे हम ये भी कहते हैं प्राइमर डाइमर बाइंडिंग। मतलब दो प्राइमर है, फॉरवर्ड और रिवर्स। आप जब डिजाइन कर रहे हो प्राइमर, ये खुद के हाथ में होता है कैसे प्राइमर डिजाइन करो, क्योंकि हम जानते हैं कि जो टारगेट डीएनए उसका क्या सीक्वेंस है, तो वो देख के कॉम्प्लीमेंट्री हिसाब से हम प्राइमर डिजाइन करते हैं। तो वह देखकर अगर हम प्राइमर डिजाइन करें ऐसा एक जो दो फॉरवर्ड और रिवर्स प्राइमर में चार पांच न्यूक्लियोटाइड सेम हो गया, मतलब एक पंद्रह से बीस न्यूक्लियोटाइड का एक लेंथ है प्राइमर का, उसमें से पांच न्यूक्लियोटाइड सेम निकल गया, तो वो पांच छह जगह में वो दो प्राइमर एक के साथ एक बाइंड करके रह जाएगा, तो उसे कहते हैं प्राइमर डाइमर। अगर प्राइमर डाइमर फॉर्म हो गया तो वो प्राइमर कैसे टारगेट डीएनए के सीक्वेंस के साथ बाइंड करेगा, नहीं कर पाएगा। तो जब भी प्राइमर डिजाइन करना है बहुत सारे फैक्टर, दस पंद्रह फैक्टर है जो देख के करना पड़ता है। तो अभी तो बहुत सारे साइट्स आ चुका है, इवन एल्गोरिदम्स आ चुका है, बायोइन्फॉर्मेटिक्स कुछ टूल्स आ चुके हैं, बहुत अच्छा अच्छा टूल आ चुका है जहां पर हम देख सकते हैं क्लियरली कि प्राइमर को कैसे डिजाइन किया जाए। मगर कुछ प्रॉब्लम को हर वक्त देखना है कि runs of three or more C or G at the three prime of the primer may promote mispairing। मतलब थ्री प्राइम जो एंड है प्राइमर के उसमें C और G ज्यादा नहीं होना चाहिए।
तो हम जब भी देखें प्राइमर को बनाएं तो हम सी और जी को फाइव टर्मिनल में लगाए, not three terminal में। Three prime end of primer should not be complementary, मतलब वो थ्री प्राइम एंड अगर कॉम्प्लीमेंटरी है खुद के साथ तो खुद के साथ बाइंड कर जाएगा, फॉरवर्ड और रिवर्स प्राइमर के बीच में होता है तो प्राइमर डाइमर हो जाएगा, है ना। तो self complementarity should be avoided. तो ये सारे जो बात मैंने बोला कि ये ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये देखना पड़ता है जब भी प्राइमर हम डिजाइन करते हैं। तो बायोइन्फॉर्मेटिक्स टूल में पहले तो हम जब भी हम हमारा टारगेट डीएनए सीक्वेंस दे देते हैं, उसके साथ साथ वो ऑटोमेटिकली कुछ प्राइमर का सीक्वेंस हमें दिखाता है, फॉरवर्ड और रिवर्स। अब उनमें से हमें सिलेक्ट करना पड़ता है कौन से प्राइमर हम यूज़ करें जो प्रोडक्टिविटी के लिए ज़्यादा बेहतर हो, और वैसे ही हम चूज़ करते हैं बहुत सारे प्रॉपर्टी को एक के साथ एक टैली करके चेक करके, है ना। तो आप देखो कि प्राइमर के बारे में हम जान गए कि प्राइमर हम डिज़ाइन कर लिए, हम जानते हैं टारगेट डीएनए का सीक्वेंस, तो हम प्राइमर डिज़ाइन कर लिए। अभी कैसे एग्जैक्टली Pcr होगा और एक बार हम देख लेते हैं स्टेप के साथ। हमें मालूम है कि Pcr reaction में ज़्यादा कुछ नहीं होता है। प्री रिक्विजिट जो है, मतलब प्राइमर डिज़ाइन करना बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है कंपेयर टू Pcr करना। अभी देखो यहाँ पर Pcr में तीन ही स्टेप है, डीनेचरेशन जो कि चौरानवे टू छियानवे degree Celsius temperature, annealing near about sixty four to sixty eight degree Celsius, और समटाइम्स आल्सो पचास के रेंज में भी हो सकता है, uh, शायद अड़सठ थोड़ा ज़्यादा ही लिखा है यहाँ पर, इलोंगेशन बहत्तर डिग्री सेल्सियस। सो अभी और एक बात होता है कि एनीलिंग और इलोंगेशन टेम्परेचर के बीच एक एक गैप होता है, क्योंकि एनीलिंग का टेम्परेचर ऑब्वियसली कम होना पड़ता है इलोंगेशन के टेम्परेचर से। अगर एनीलिंग का टेम्परेचर हाई है इलोंगेशन के तो इलोंगेशन नहीं होगा, क्योंकि टेम्परेचर हर वक्त हाई रीच ही नहीं करेगा तो प्राइमर एनीलिंग नहीं कर पाएगा, तो इलोंगेशन नहीं हो पाएगा। इसीलिए एनीलिंग का टेम्परेचर इलोंगेशन के टेम्परेचर से कम होना पड़ता है, ठीक है। तो अभी देखो मैकेनिज्म स्टार्ट होता है वेरी बेसिक स्टार्ट से, मतलब ओरिजिनल डीएनए ये ग्रीन कलर का जो हम सिंपल वे में एम्पलीफाई करना चाहते हैं, तो हम उसमें प्राइमर भी डाल दिए जो रेड कलर का आप देख सकते हो यहाँ पर प्राइमर डाल दिया हम, ठीक है, डीएनए प्राइमर, और ये ब्लू कलर का डीएनटीपीज। अभी प्राइमरी स्टेप और पहला स्टेप है डीनेचरेशन, जो हाई टेम्परेचर में चौरानवे टू छियानवे डिग्री टेम्परेचर में हो गया। एक चीज यहां पर दिखाई नहीं गया वो है पीएफयू पॉलीमरेज। पॉलीमरेज भी है इसी रिएक्शन मिक्स में पहले ही से। तो अभी जब चौरानवे डिग्री सेल्सियस करते हैं पॉलीमरेज, जो टैक पॉलीमरेज है वो सर्वाइव कर जाएगा, हम जानते हैं। उसके बाद सेकेंड स्टेप है एनीलिंग, मतलब near about fifty five to sixty degree Celsius temperature. ये एनीलिंग टेम्परेचर में प्राइमर जाके बाइंड करता है, रेड कलर का प्राइमर जो है वो फॉरवर्ड और रिवर्स प्राइमर बाइंड कर गया।
उसके बाद थर्ड स्टेप इलोंगेशन, प्राइमर को एक्सटेंशन किया जाएगा। ब्लू कलर में दिखाया गया कि नया जो नया न्यूक्लियोटाइड एक के बाद एक ऐड हो रहा है वो ब्लू कलर का, और नया एक्सटेंशन कंप्लीट होता है। आप एक चीज अगर ध्यान में देखो यहाँ पर कि ये प्रोसेस जब कंप्लीट होता, एक स्ट्रैंड से दो स्ट्रैंड बना, पहला साइकिल, यह है फर्स्ट साइकिल, पहला साइकिल कंप्लीट होने के बाद हमें दो डीएनए मिलता है, मगर वो हाइब्रिड टाइप का डीएनए है, क्योंकि इस डीएनए में हमें ज़रूरत से ज़्यादा न्यूक्लियोटाइड्स मिल जाता है। पहले तो ये है। सेकंड थिंग ये है कि इसमें जो है एक डीएनए है जो यूनिक है, जो मतलब कि एकदम प्योर डीएनए है ग्रीन कलर के, बाकी का जो डीएनए है ब्लू कलर का वो एक साथ प्योर डीएनए है नहीं। अभी नेक्स्ट राउंड में जब होगा तब क्या होगा कि एक ग्रीन यूज होगा एज ए टेम्पलेट और एक ब्लू भी यूज होगा एज ए टेम्पलेट। तो अभी देखो सेकेंड साइकिल, सेकेंड साइकिल के बाद हमें क्या मिलता है, हमें फिर से दो डीएनए मिलता है जो टोटली नया डीएनए है, और दो मिलता है जिसके साथ एक pure green strand of the D N A present रहता है। अभी ऐसे करते करते हम क्या देखें कि हर वक्त ये जो टारगेट रीजन है हमारा, मतलब आप देखो कि ये अगर टारगेट रीजन है तो हम क्या करते हैं कि प्राइमर को हम बाहर ही बाइंड करवाते हैं और टारगेट डीएनए को एक्सट्रैक्ट करते हैं। तो ये पार्ट है टारगेट, मगर प्राइमर अटैच हुआ बाहर के साइड में। तो जब ये एम्प्लीफिकेशन होता है, पहला साइकिल दूसरा साइकिल, तो उसमें बहुत सारे एक्स्ट्रा न्यूक्लियोटाइड रहता है जो एग्जैक्टली टारगेट डीएनए का पार्ट है नहीं। टारगेट डीएनए शुरू होता है यहां से, खत्म होता है यहां पर, मगर जो प्राइमर है वो थोड़ा एक्सटेंशन एक्सटेंसिव रहता है, मतलब दोनों साइड में एक्स्ट्रा ज्यादा लेके रखता है। अभी जितना साइकिल कंप्लीट होता रहेगा, तीन चार साइकिल के बाद हमें एक्चुअल टारगेट जो डीएनए है वो प्यूरिफाइड फॉर्म में मिलेगा। तो जब आप रन करोगे मल्टीपल साइकिल्स, तब हम देखेंगे आखिर में हमें प्योर जो टारगेट डीएनए सिर्फ वो मिल रहा है, बाकी के डीएनए घट रहा है। ठीक है, तो ऐसे करते करते Pcr का बहुत सारा साइकिल कंटिन्यू होगा। मगर एक क्वेश्चन है, ये तो एक छोटा चेम्बर है जिसके अंदर ये पूरा प्रोसेस हो रहा है, जो थर्मोसाइक्लर है वो टेम्परेचर को वैरी करवा रहा है, मगर ये चीज करते करते कब तक पॉलीमराइजेशन कंटिन्यू होगा? अगर थ्योरी को आप देखो तो आप कहोगे कि इटर्निटी तक होना चाहिए क्योंकि पॉलीमरेज एक्टिव है। मगर एक बात है, बहुत सारे डीएनए तैयार हो रहा है, कंसंट्रेशन बढ़ रहा है, इसके वजह से एक कंजेशन इफेक्ट काम होता है। दूसरा बात यह है कि बहुत बार साइकिल हो, होने के वजह से जो पॉलीमरेज एंजाइम है वो भी एक्टिविटी लूज कर रहा है। तो ये दोनों चीज की वजह से कुछ साइकिल के बाद, मतलब मानो कि उनतीस, तीस, बत्तीस साइकिल्स, उसके बाद इतना डीएनए प्रिपेयर हो गया, इतना कंसंट्रेटेड हो गया वो मीडियम, उसके बाद क्या होगा, जो एक्टिविटी थी पॉलीमरेज की वो भी ड्रॉप हो गया। तो अगर आप देखो कि धीरे धीरे एक टाइम पे जाके जो ग्रोथ है, अगर ग्राफ को मैं ड्रॉ करता हूँ ऐसा कुछ, जो ग्रोथ है मतलब कि एम्पलीफिकेशन है, पहले तो एक्सपोनेंशियल फेज में चलता है, उसके बाद एक टाइम पे जाके वो एक प्लेटू फेज पे रीच कर जाता है। उसके बाद अगर आप पॉलीमरेज भी बढ़ाओ तो भी नहीं होगा कुछ भी, क्योंकि ये मोमेंट पे अगर जितना भी आप टेम्परेचर चेंज करो, कुछ भी कर लो, मगर वो एक स्टेबिलिटी आ जाता है, एक स्टेशनरी फेज आ जाता है, ठीक है। ये एक ब्यूटी है polymerase chain reaction की। तो इसका मतलब होता है कि polymerase chain reaction एक टाइम लिमिट तक ही चलेगा, उसके बाद अगर टाइम बढ़ाओ भी तो भी आपको ज्यादा डीएनए नहीं मिलेगा, है ना। उसका एक एंड लिमिट है, उतना तक ही आपको मिलेगा, उसके बाद नहीं मिलेगा। तो क्या एडवांटेजेस है Pcr के? मैंने पहले ही बताया Pcr एक ऐसा टेक्निक है वो सारे के सारे मॉलिक्यूलर बायोलॉजी टेक्निक में, almost every molecular biology technique में यूज होता है। एडवांटेज है ये रैपिड है, बहुत ही फास्ट है एंड इजी टू परफॉर्म होता है, सेंसिटिव है, एम्पलीफिकेशन होता है डीएनए का सैंपल से, बहुत ही कम टाइम में हम कर सकते हैं। क्लोनिंग बहुत टाइम कंज्यूमिंग है, खर्चा भी ज्यादा होता है। Robust, making it possible to amplify D N A from degraded sample, मतलब कि अगर सैंपल डिग्रेड हो गया, डीएनए फ्रैगमेंट हो चुका है, ऑर्गेनिज्म मर चुका है, फिर भी डीएनए का थोड़ा फ्रैगमेंट बचा है, फिर भी हम Pcr करके कुछ कॉपी बना के उसको स्टडी कर सकते हैं, जो क्लोनिंग में बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि क्लोनिंग के लिए हमें साइट्स चाहिए जहां पर रेस्ट्रिक्शन एंजाइम क्लीव कर पाएगा, फिर एनीलिंग कर पाएगा, बहुत सारे डिफिकल्टीज होते हैं क्लोनिंग में जो Pcr में नहीं है, बहुत फास्ट है। और डिसएडवांटेजेस भी है। एक तो बात है, पहले डिसएडवांटेज मैंने एक बार बता दिया कि प्रायर सीक्वेंस नॉलेज चाहिए होता है, मतलब जो डीएनए को एम्पलीफाई करना है उसे हमें पहले से जानना पड़ता है, नोन सीक्वेंस होना चाहिए, अननोन सीक्वेंस का Pcr नहीं हो पाएगा। Short size range of amplification of the product, मतलब जो प्रोडक्ट को एम्पलीफाई करना है उसका सीक्वेंस हंड्रेड से थाउजेंड बेस पेयर का सीक्वेंस तक ही हो पाएगा। अगर आप देखो थाउजेंड बेस पेयर भी बहुत होता है, अच्छा काम नहीं करता है Pcr थाउजेंड बेस पेयर के लिए, क्योंकि जितना बड़ा जितना बड़ा डीएनए है, प्राइमर गलत जगह बाइंड करने का चांस भी बढ़ जाता है, है ना, क्योंकि प्राइमर तो एक पर्टिकुलर सीक्वेंस है और प्राइमर को आप छोटे बनाया और जो डीएनए है वो पाँच हज़ार बेस पेयर के, प्राइमर है बीस बेस पेयर के, तो बीस बेस पेयर सीक्वेंस सिमिलैरिटी उस पाँच हज़ार बेस पेयर में पांच जगह पे मिल गया तो प्राइमर पांच जगह बाइंड कर जाएगा और पांचों पार्ट में डीएनए का एम्पलीफिकेशन होगा, जो हम नहीं चाहते हैं। तो बहुत प्रॉब्लम हो जाता है अगर डीएनए का जो सैंपल है वो बहुत लंबा होता है तो, ठीक है ना, उसमें प्राइमर डिजाइन करना भी बहुत डिफिकल्टी आ जाता है। चांसेस ऑफ कंटामिनेशन, ये और एक बड़ा बात है कि कंटामिनेशन होता है बहुत, मतलब Pcr का ये एक डिसएडवांटेज, क्योंकि मैं अभी बताया कि Pcr बहुत स्टेप में डिपेंड करता है, प्राइमर डिजाइन में, टेम्परेचर वेरी करना में, मतलब कि टेम्परेचर एक डिग्री भी इधर उधर होता है तो बहुत बार कुछ अनवांटेड प्रोडक्ट्स तैयार हो सकता है, है ना। तो ये जो चीज़ है ये बहुत बॉदर करता है Pcr के लिए। और कंटामिनेशन मतलब ऐसा कुछ डीएनए का पार्ट जो हम नहीं चाहते थे, टारगेट डीएनए के अलावा कुछ और डीएनए का सीक्वेंस जो है तैयार हो गया और वो हम नहीं चाहते थे, ऐसा कुछ कंटामिनेशन हो सकता है। और आखिर का जो बात यहाँ यहाँ पर लिखा नहीं गया, वो ट्रेडिशनल, अगर हम ट्रेडिशनल Pcr देखें, क्योंकि यहाँ पर हम ट्रेडिशनल Pcr को ही फॉलो किए अभी तक। ट्रेडिशनल Pcr का बहुत वेरिएशंस है, बहुत सारे टाइप का है Pcr, वो भी हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ये ट्रेडिशनल Pcr में और एक डिफिकल्टी है कि पहले तो एक बात है, Pcr मिक्स में आप सब कुछ डाल दो पहले से, ठीक है, सील कर दो, उसके बाद रिएक्शन में बिठा दो थर्मोसाइक्लर में। अभी तीन घंटे के बाद मानो कि तुम्हारे कैलकुलेशन में तीन घंटे के बाद इतना डीएनए हो जाएगा कि तुम काम कर सकते हो, तो तुम तीन घंटे के बाद Pcr को स्टॉप कर दिया, डीएनए को आइसोलेट किया, एक्सट्रैक्ट किया और जेल रन किया। वहां पर आप देख पाओगे कि ट्रेडिशनल Pcr में ये प्रॉब्लम है कि वो जेल रन करने के बाद दिखा दिया कि टारगेट डीएनए एम्पलीफाई हुआ ही नहीं, टोटली एक कंटामिनेटेड डीएनए एम्पलीफाई होकर रह गया। मतलब समझ नहीं आएगा कि कौन से स्टेप में गलत गलती हुई है ड्यूरिंग Pcr, समझ नहीं आता है, क्योंकि पहले तो एक एक साथ बिठा दो बैच प्रोडक्शन की तरह और आखिर में एंड करो, बीच में आप देख नहीं पाओगे क्या हो रहा है नहीं हो रहा है। ये बहुत बहुत डिफिकल्टीज है Pcr में, है ना, ये डिफिकल्टी है। अभी इस चीज को काउंटरैक्ट करने के लिए reverse I mean sorry real time P C R, real time P C R आया। रियल टाइम मतलब Pcr को आप एग्जैक्ट रियल टाइम में मॉनिटर कर सकते हो कि Pcr कैसे काम कर रहा है, मतलब एम्पलीफाई हो रहा है या नहीं प्रोडक्ट। अगर नहीं हो रहा है तो तभी स्टॉप करके फिर से रिएक्शन बना के फिर से बिठाओ। मगर Pcr में क्या होता है, ट्रेडिशनल Pcr में आप ये नहीं कर पाओगे, तो आ, आपको चार घंटे के बाद पता चला कुछ नहीं हुआ। ये एक बहुत चार घंटे भी नहीं, क्योंकि Pcr के बाद तो आप देख नहीं पाओगे डीएनए को, आपको वो जेल रन करना है, वो भी एक डेढ़ घंटे लग जाएगा। उसके बाद पाँच छः घंटे के बाद, मतलब कि एक पूरा दिन यूटिलाइज करने के बाद पता चला कि Pcr नहीं हुआ है। ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, क्योंकि रियल टाइम Pcr हर वक्त पॉसिबल नहीं होता है। बहुत रियल टाइम Pcr ये जो जो डिसएडवांटेज है इसको काउंटरैक्ट करता है, मगर इनमें बहुत आ, पैसा भी लगता है रियल टाइम Pcr में, क्योंकि प्रोब यूज़ करना पड़ता है जो कॉस्टली है, ठीक है। तो ये एक डिसएडवांटेजेस भी है Pcr की। मगर फिर भी अगर अभी भी किसी भी डीएनए सीक्वेंस को हमें देखना पड़ता है, बहुत सारे क्वांटिटी में बनाना पड़ता है, Pcr हमारा बेस्ट चॉइस है। हर वक्त किसी भी लैब में P C R is the best choice. और इवन जब मॉलिक्यूलर बायोलॉजी लैब में कोई काम करता है, Pcr को अलग से टेक्निक में नहीं वो देखते हैं, Pcr मतलब हर दिन करना ही पड़ेगा, ऐसा ही हो जाता है। तो ये बात है Pcr का। ह्यूमन जीनोम सीक्वेंसिंग में बहुत बार यूज हुआ Pcr और इसके वजह से नोबेल भी मिला कैरी मुलिस को, और वो चाहिए भी, बहुत ही इंपॉर्टेंट एक एक वेरी बेसिक प्रिंसिपल है, मगर बहुत ही इंपॉर्टेंट एक एक डिस्कवरी है ये। ओके, तो ये बात है Pcr, ट्रेडिशनल Pcr की। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे डिफरेंट क्लासेस ऑफ Pcr, बहुत सारे टाइप के Pcr है उसके बारे में, और उसके बाद हम रियल टाइम Pcr को भी देखेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, डेफिनेटली दूसरा जो वीडियो होगा Pcr के बारे में, दूसरी वीडियो को देखें, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.